नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का offline form official YouTube channel के एक नए वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे Rajput Regiment Centre Fatehgarh Uttar Pradesh से आप सभी के लिए जो रिक्रूटमेंट इनवाइट की गई है उसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना होगा, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूं कि आपको कैसे यहां पर एनवेलप को फिलअप करना है, कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना है तथा इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। देखिए, आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर तीस चार दो हज़ार बाईस से शुरू हो चुके हैं, यानी तीस अप्रैल से आपके एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। अप्लाई करने की लास्ट डेट आपके यहाँ पर तीस मई रहने वाली है। आप इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए तीस मई तक अप्लाई कर पाएंगे। यदि बात करेंगे टोटल पोस्ट को लेकर तो आपके यहाँ पर सत्ताईस पोस्ट पर आप सभी के लिए वैकेंसी इन्वाइट की गई है। आपके यहाँ पर आप यदि आपने दसवीं और बारहवीं पास कर लिए तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यदि बात करेंगे आपकी एज की लिमिट को लेकर, यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो अठारह से पच्चीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। ओबीसी कैंडिडेट हो तो अठारह से अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। एससी एसटी कैंडिडेट हो तो अठारह से तीस साल तक आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अदर डिटेल, यदि आप डिटेल में इसकी क्वालिफिकेशन चेकआउट करना चाहते हो तो आपको आई बटन पर एक वीडियो दिख रही है, उस वीडियो पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने फुल नोटिफिकेशन आपके सामने नजर आ जाएगा। आपको वीडियो प्रोवाइड करा मिल जाएगी कि आपको कैसे इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। अब चलिए जानेंगे कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए, आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपका रहने वाला है जिसका आप प्रिंट आउट हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप से निकलवा पाएंगे। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना होगा किस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो, उस पोस्ट का नेम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद एक पासपोर्ट साइज फोटो आपको यहाँ पर लगाना होगा जिस पर आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। आपको इसके बाद आपको अपने यहाँ पर नेम लिखना होगा। आपको कैपिटल लेटर में अपना नेम लिखना है, याद रखना यदि आप स्मॉल लेटर में लिखते हो तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपको फादर नेम अपना यहाँ पर मेंशन करना होगा। आपको सब कुछ यहाँ पर कैपिटल लेटर में ही जानकारी देनी होगी। इसके अलावा आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप अपनी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मेंशन करेंगे, सबसे पहले दिन में फिर मंथ में, फिर इसके बाद आप अपनी यहाँ पर ईयर में जानकारी दे पाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको मेंशन करना होगा। सबसे पहले आपको विलेज का नेम मेंशन करना है, सिटी से बिलोंग करते हो तो आपको सिटी का नेम मेंशन करना है। इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस क्या, आप पोस्ट ऑफिस मेंशन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट मेंशन करेंगे, स्टेट मेंशन करेंगे, पिन कोड मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर एज को कैलकुलेट करना होगा। जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट रहने वाली तीस मई, उस दिन से आपको अपनी एज को कैलकुलेट करना होगा कि आप कितने ईयर, कितने मंथ और कितने दिन के हो रहे हो, वो आप अपने हिसाब से कैलकुलेट कर पाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा हुआ है, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो अपने एप्लीकेशन फॉर्म को, उस पोस्ट में यदि आप दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी हुई है तो आपको यहाँ पर टेंथ पास लिख देना होगा। यदि आप बारहवीं से अप्लाई करें तो आपको यहाँ पर ट्वेल्थ पास लिख देना होगा। यदि आपके पास आईटीआई या अदर कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, तो आप उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे, वरना आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना होगा। इसके अलावा सात नंबर ऑप्शन में आप यदि एक्स सर्विसमैन हो तो आपको यहाँ पर यस करना होगा, वरना यदि नहीं हो तो नो करना है। यदि आप एक्स सर्विसमैन हो यहाँ पर यस करते हो तो उसके बारे में आप यहाँ पर जानकारी देने वाले हो। इसके बाद आपको आठ नंबर का ऑप्शन में यदि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पर यस करना है, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा और उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी। आपको यहाँ पर फिजिकली हैंडीकैप्ड हो तो उसके बारे में जानकारी देनी है। आपको अपनी डिसेबिलिटी के बारे में, परसेंटेज के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद आप कैटेगरी से किस कैटेगरी से आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करे हो उस कैटेगरी का नेम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। General, OBC, EWS, SC, ST, उस कैटेगरी का नेम मेंशन करेंगे। देखिए आपको जो सात नंबर ऑप्शन और आठ नंबर ऑप्शन है ये आपको कंपलसरी नहीं है। यदि आपको इनके बारे में नहीं पता है तो आपको यहाँ पर भी नो कर देना होगा और आपको यहाँ पर भी नो लिख देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो आप अपना यहाँ पर आधार कार्ड नंबर मेंशन करेंगे। आपको यहाँ पर टोटल आपको यहाँ पर छः लिख देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर मेंशन करना होगा। सबसे पहले आपको श्री करके अपने पिताजी का नेम या माताजी का नेम मेंशन करना होगा। इसके बाद आपको अपने अपना नेम यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद आपको अपनी एज के बारे में यहाँ पर जानकारी देनी होगी। इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट लिखना होगा। आप किस डेट को फॉर्म को अप्लाई करो उस डेट को मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके आपका एक ही पृष्ठ का यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म था जो कंप्लीट फिल हो चुका है। इसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर कैसे एप्ली जो अपने आपके एनवेलप है आपको एनवेलप को फिलअप करना होगा। देखिए आपको यहाँ पर तीन एनवेलप की आवश्यकता रहने वाली है। आपको दो आपको परचेज करने, ये आपको एक एक रुपए के आपको बुक सेलर से परचेज कर लेने। सबसे पहले जानेंगे कि आपको छोटे वाले एनवेलप को कैसे फिलअप करना होगा। सबसे पहले टू लिखना है, आपको कॉमा लगाना होगा। नेम लिखने के बाद सन ऑफ करके फादर नेम मेंशन करना है, विलेज का नेम मेंशन करना होगा। आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, पोस्ट ऑफिस मेंशन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट मेंशन करेंगे, स्टेट मेंशन करेंगे, यहाँ पर अपना पिन कोड मेंशन करेंगे और दो मोबाइल नंबर यहाँ पर मेंशन करेंगे और यहाँ पर पच्चीस रुपये का आप डाक टिकट लगाने वाले हैं। इसके बाद आपका जो भी सेकंड आपका एनवेलप है, आपको यहाँ पर दो एनवेलप इस प्रकार के रखने होंगे छोटे वाले। इसी प्रकार जैसे आपने फर्स्ट वाले को फिलअप के आपने लिखा था, इसी प्रकार आपको सेकंड वाले पर भी लिख देना होगा। नेम अपना सन ऑफ करके फादर नेम, आपका विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, मोबाइल नंबर मेंशन करेंगे। आपको यहाँ पर भी पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना और आपको यहाँ पर भी पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना है। याद रखना यदि आपको वहाँ पर पच्चीस रुपये का डाक टिकट नहीं मिलता तो आप पाँच पाँच रुपये के पाँच भी लगा सकते हो। यदि आपको वहाँ पर पच्चीस रुपये का आपका नहीं बैठ रहा तो आप पच्चीस रुपये का यहाँ पर नहीं लगा के तीस रुपये का भी लगा सकते हो। आपको जो डाक टिकट मिलेगा जब आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने जाओगे पोस्ट ऑफिस में तो वहाँ से आपको डाक टिकट परचेज कर लेना है। आपको उसके बाद यहाँ पर चिपका देना होगा।
इसके बाद आपको इनमें कुछ नहीं रखना, आपको एक खाली ही सेंड करने होंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एक बड़ा वाला एनवलप परचेज करना होगा जो आपको दो या तीन रुपये का मिलने वाला है। सबसे पहले आपको लिखना होगा application for the post of. इसके बाद जिस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई किए हो उस पोस्ट का यहाँ पर नेम लिखेंगे, कैटेगरी लिखेंगे। You are का मतलब होता है जनरल है, S C S T O B C E W S जिस कैटेगरी के एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई किए हो, जिस कैटेगरी को आप फॉर्म को अप्लाई किए हो उस कैटेगरी का नेम मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको साइड में फॉर्म लिखना होगा और कॉमा लगा देना होगा। उसके बाद आपको नेम लिखना है, सन ऑफ करके फादर नेम, विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, इसके बाद आपका स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, आप इस प्रकार मेंशन करेंगे। यदि आप सिटी से बिलोंग करते हो तो आप आपको अपने यहाँ पर सिटी का नेम मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको टू लिखना है और आपको कॉमा लगा देना होगा। इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको यहाँ पर कौन सा एड्रेस आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर लिखना है Q U A R T E R M A S T E R, quarter master आपको लिखना होगा। आपको याद रखना, आपको मैं आपको बताना चाहूँगा डिटेल में कि आपको कैसे लिखना है। आपको यहाँ पर टू लिखना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर कॉमा लगा देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर शुरू लिखना होगा Q U A R T E R M A S T E R. इसके बाद आपको लिखना होगा the Rajput regimental centre Fatehgarh Uttar Pradesh आपको लिखना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर पिन कोड टाइप कर देना होगा, जो आपका पिन कोड रहने वाला two zero nine six zero one आपका यहाँ पर पिन कोड रहने वाला है। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म सेंडिंग एड्रेस रहने वाला है, जहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड कर देना होगा। इसके बाद आपको आपको सभी आपके यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म आपका फिल हो चुका है, आपका यहाँ पर जो आपके आपके जो एनवलप थे वो भी फिल हो चुके हैं। इसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर रखने होंगे। देखिए डॉक्यूमेंट को लेकर बात कर लेता हूँ तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट की अपनी यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। इसके अलावा यदि आपने बारहवीं पास कर लिया तो बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवाएंगे, निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी करवाएंगे, जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी करवाएंगे। यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो आपको नहीं करवानी, अदर सभी कैंडिडेट को करवा लेनी होगी। इसके अलावा दो पासपोर्ट साइज फोटो आपको अलग से रखने होंगे, आधार कार्ड की फोटोकॉपी करवा लेनी है। आपका इसमें पोस्टल ऑर्डर नहीं रहने वाला तो आपका पोस्टल ऑर्डर से कोई मतलब आपका यहाँ पर नहीं है। आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी बिल्कुल भी नहीं है, आपका निःशुल्क यहाँ पर आवेदन रहने वाला है। इसके अलावा आपको यहाँ पर दो एनवलप रखने होंगे। देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, आपको यहाँ पर दो लिफाफे रखने होंगे जिस पर पच्चीस पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना है। इसके अलावा यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यहाँ पर उसकी भी फोटोकॉपी करवा लेने होंगे। सभी डॉक्यूमेंट आपको सेल्फ अटेस्टेड करने होंगे, यानी आपने जितने भी डॉक्यूमेंट की आपने फोटोकॉपी करवाई है सभी डॉक्यूमेंट पर आपको नीचे की तरफ अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, सभी डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवा लेने के बाद आपको यहाँ पर इस प्रकार इनको रख देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर दो आपके जो एनवलप हैं, जो आपको लिफाफे हैं जिन पर आपको पच्चीस पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर इन पर दो पासपोर्ट साइज फोटो इनके ऊपर रख देने होंगे। इसके बाद आपको स्क्रॉल इनको कर लेना होगा। स्क्रॉल करने के बाद याद रखना आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो आपने नहीं रखे तो आपको रखने होंगे।
आपको दोनों पर पच्चीस पच्चीस रुपये का डाक टिकट जरूर लगाना होगा, नहीं लगाओगे तो एप्लीकेशन फॉर्म आपका हंड्रेड परसेंट जो, जो रिजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आप डॉक्यूमेंट को इसमें रखने के बाद बड़े वाले एनवेलप में आपको अपने नज़दीकी जो भी आपका पोस्ट ऑफिस है, कोई भी आप पोस्ट ऑफिस हो, आपका जो भी नज़दीकी पोस्ट ऑफिस है वहाँ पर जाएंगे और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को याद रखना रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना होगा। यदि आप स्पीड पोस्ट या ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा सेंड करते हो, आपको ऊपर कोई भी यहाँ पर डाक टिकट नहीं लगाना, अपने आप वो लगा देंगे। आपको रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा वहाँ पर इस एनवेलप को दे देना होगा जाके कि इसको रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा सेंड कर दो। वो लगभग आपके तीस रुपये आपका चार्ज लगने वाला है। वो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड कर देंगे और आपका दो से तीन महीने बाद बहुत जल्दी इसका एडमिट कार्ड आपके घर पर, जो आपने यहाँ पर ये एनवेलप आपने रखे हुए हैं, इनमें आपका जो डाक टिकट है आपने इन पर लगा दिया है, तो आपका जो इन्हीं एनवेलप में आपका जो एडमिट कार्ड है वो रख कर आ जाएगा। और आपका सबसे पहले यहाँ पर रिटन एग्जाम होने वाला है, उसके बाद ही आपका स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद आपका यहाँ पर फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल होगा और आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाएगा।